Hey guys what's up, you are watching TechTips। और गाइस जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि अमेज़न का great indian festival अभी स्टार्ट हो चुका है और इस सेल में आपको गेमिंग लैपटॉप्स के ऊपर बहुत ही अच्छे अच्छे डिस्काउंट प्राइस में आपको लैपटॉप्स देखने को मिल रहा है। Hey guys what's up, you are watching TechTips। और गाइस जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि अमेज़न का great indian festival अभी स्टार्ट हो चुका है, जो कि आपको पूरे साल में कभी देखने को नहीं मिला था। और आज की इस वीडियो में मैं आपको वो सारे लैपटॉप्स के बारे में बताऊंगा जो सारे लैपटॉप्स में आपको सबसे best of the best prices में वो सारे लैपटॉप्स देखने को मिल रहा है। एंड do note, यहाँ पे जो सारे लैपटॉप्स में अच्छे ऑफर्स यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं वो सारे लैपटॉप्स को मैं आपको यहाँ पे सजेशन नहीं कर, सजेस्ट नहीं करने वाला हूँ। मतलब किसी भी काम के लिए आपको कोई gaming laptop लेना है तो आपके हर एक काम के लिए मैंने इस वीडियो में एक एक लैपटॉप सजेस्ट किया है, तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें। और इन द एंड अगर आपको ये सारे लैपटॉप्स में से कोई भी लैपटॉप पसंद आ जाता है और आप इसको खरीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ सारे के सारे बेस्ट बाय लिंक से आप जो है अपने लिए कोई भी लैपटॉप को यहाँ पे परचेस कर सकते हो, वो हमारे चैनल को सपोर्ट भी करेगा। और भी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलो हम लोग देख लेते हैं कौन से कौन से लैपटॉप्स में आपको सबसे अच्छे से अच्छे डील्स देखने को मिल रहे हैं। Hey guys, this is yet another Amazon sale video और इस वीडियो में आपको वो सारे लैपटॉप सजेस्ट करने वाला हूँ जो आपको सबसे best of the best value for the money offer कर रहे हैं। लाइक आपको जिसमें सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है, सबसे बेस्ट कंपोनेंट्स देखने को मिल जाता है और वो भी एक बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आपको देखने को मिल रहा है। वही सारे लैपटॉप्स को मैं आपको इस वीडियो में सजेस्ट करने वाला हूँ। और मैंने इसमें स्टोरेज को ज़्यादा जज नहीं किया है क्योंकि अगर आप एक लैपटॉप ले रहे हो तो उसमें आप जो है अपने सीपीयू या फिर जीपीयू को यहाँ पे अपग्रेड नहीं कर सकते हो, बट यहाँ पे आप जो है एसएसडी या फिर हार्ड ड्राइव को बाद में भी लगा सकते हो, है ना। तो यहाँ पे अगर आप एक अच्छा खासा लैपटॉप ले रहे हो और आपके पास थोड़ा सा पैसे कम पड़ रहे हैं तो डेफिनेटली आप जो है या तो विदाउट हार्ड ड्राइव वाला वेरिएंट ले सकते हो या फिर विदाउट एसएसडी वाला वेरिएंट ले सकते हो। और बाद में जब आपके पास पैसे रहेगा तो आप जो है बाद में जाके एक एसएसडी या फिर हार्ड ड्राइव लगा सकते हो। बट उस टाइम अगर आप यहाँ पे गलती कर देते हो तो आप जो है दूसरा एक लैपटॉप एनी टाइम सून यहाँ पे नहीं ले सकते हो। तो इसलिए मैंने यहाँ पे स्टोरेज पार्ट को यहाँ पे ज़्यादा कुछ जज नहीं किया है। जो एक्चुअल परफॉर्मेंस है सीपीयू एंड जीपीयू है एंड जो बाकी सारी चीज़ें हैं उसको मैंने यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया है। तो मेक श्योर कि आप इस चीज़ को यहाँ पे ध्यान में रखें। बाकी मैं आपको जो सारे लैपटॉप इस वीडियो में सजेस्ट करने वाला हूँ वो one of the best of the best laptops है आप इस सेल में जिनको परचेज कर सकते हो। और इनमें से कुछ कुछ लैपटॉप्स को मैंने यहाँ पे अपने चैनल में यहाँ पे रिव्यू भी कर रखा है, तो डेफिनेटली अगर आप देखना चाहते हो तो आप जो वो सारे वीडियोस को जाकर चेकआउट कर सकते हो। और अभी चलो हम लोग अपना जो एक्चुअल जो best of the best deals है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो शुरुआत करते हैं हमारा सबसे सस्ता सबसे टिकाऊ gaming laptop से, जो कि हमारा Acer Nitro 5 AN515-43। इसमें आपको AMD का Ryzen 5 3550H processor देखने को मिल जाता है, एट जी बी रैम देखने को मिल जाता है, five twelve G B S S D देखने को मिल जाता है और आपको जी टी एक्स का सिक्सटीन फिफ्टी ग्राफिक कार्ड भी देखने को मिल जाता है, वो भी अंडर फिफ्टी थाउजेंड के रेंज में, जो कि आपको ऑफ सेल में देखने को मिल जाता था सिक्सटी थाउजेंड के रेंज में। वो आपको सेल के दौरान आपको दस हज़ार रुपये का डिस्काउंट में देखने को मिल रहा है। लाइक ऑलमोस्ट अगर Acer Nitro 5 वेरिएंट का बात करें तो एटलीस्ट यहाँ पर आपको पाँच हज़ार रुपये का डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर आपको सारे के सारे गेम्स को थोड़ा सा स्मूथ में खेलना है, like medium to high settings में खेलना है, तो डेफिनेटली आप जो ये वाला लैपटॉप को ले सकते हो। एंड uh, इसमें जो हार्ड ड्राइव नहीं है तो डेफिनेटली आप जो है हार्ड ड्राइव जो है बाद में जाके ऐड कर सकते हो। बाकी इसका लुक भी काफ़ी गेमिंग टाइप का है, तो अगर आप गेमिंग लैपटॉप ढूंढ रहे हो वो भी फिफ्टी थाउजेंड के रेंज में, तो आई थिंक ये सबसे बेस्ट लैपटॉप है, वो भी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के रेंज में। बट मैं आपको एक और ऑप्शन ज़रूर देना चाहूँगा, अगर आप थोड़ा सा पैसे बढ़ाओगे, लाइक हज़ार रुपये बढ़ा दोगे, तो यहाँ पे आपको आसूस का TUF F X five D T laptop देखने को मिल रहा है, वो भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज डिस्प्ले के साथ, which is a big deal. वो आपको मिल रहा है अराउंड फिफ्टी वन थाउजेंड रुपीज़ के रेंज में। तो अगर आप यहाँ पे एक हज़ार रुपये ज़्यादा बढ़ा देते हो तो डेफिनेटली मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि आप जो है ASUS TUF F X five D T के साथ ही जाए। इसका मैंने गेमिंग रिव्यू डाल रखा है अपने चैनल में, इसका मैंने एक्चुअल रिव्यू डाल रखा है, इसमें मैंने बहुत सारा टेस्ट कर रखा है। And I think this is the great laptop under fifty one thousand rupees. और इसमें भी आप जो है अगर कार्ड वगैरह से पेमेंट करते हो H D F C card से, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट भी देखने को मिल जाएगा। तो ये वाला लैपटॉप को आप जो है around forty to forty nine thousand rupees में यहाँ पे पिकअप कर सकते हो, अगर आप यहाँ पे एक H D F C card use करते हो तो। बाकी ये वाला लैपटॉप जो है काफ़ी बढ़िया लैपटॉप है, सिक्सटीन फिफ्टी सुपर ग्राफिक कार्ड है, इसमें भी आपको हार्ड ड्राइव देखने को नहीं मिलता है, तो आपको जो है हार्ड ड्राइव बाद में लगाना पड़ेगा। बट डील को देखते हुए मेरे हिसाब से काफ़ी सही लैपटॉप है। अगर आप you know gaming laptop चाहते हो वो भी fifty to fifty one thousand rupees में, तो डेफिनेटली आप जो है अगर आपको Acer Nitro 5 नहीं लेना है तो आप जो है आसूस की तरफ जा सकते हो और ये वाला लैपटॉप को ज़रूर पिकअप कर सकते हो। बट उससे पहले मेरा जो गेमिंग रिव्यू है इस, इस लैपटॉप के ऊपर, ऊपर उसको देख लेना। जितने सारे भी लैपटॉप्स मैं आपको इस वीडियो में सजेस्ट करने वाला हूँ, लाइक छः सात ही लैपटॉप हमारे लिस्ट में है जो कि best of the best models हैं। बाकी मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप जो दूसरे कोई भी लैपटॉप लें, क्योंकि वो सारे जो लैपटॉप है वो आपको सेम स्पेसिफिकेशन ही ऑफर कर रहे हैं बट हायर प्राइस में। तो मैं आपको जो लैपटॉप यहाँ पे दिखा रहा हूँ वो आपको कम से कम प्राइस में आपको जो हायर से हायर जो बेस्ट कंपोनेंट्स है वो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो वही सारे लैपटॉप्स मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ। चलते हैं हमारा एक और डील की तरफ जो कि आता है आसूस की तरफ से। अगेन एक और laptop which is Asus TUF A fifteen जो कि मार्केट में अभी नया नया आया है। इसमें आपको राइजन का फोर्थ जनरेशन का सीपीयू देखने को मिल जाता है और इसमें आपको एक्चुअली में अभी छः कोर बारह थ्रेड देखने को मिल जाता है, जो कि आपके गेमिंग के लिए काफ़ी हेल्प करेगा, आपके एडिटिंग के लिए काफ़ी हेल्प करेगा। तो यहाँ पर अगर आपको वीडियो एडिटिंग एंड गेमिंग दोनों के लिए कोई अच्छा खासा लैपटॉप चाहिए तो I think this is a good start. अगर आपके पॉकेट में सिक्सटी वन थाउजेंड रुपीज़ है, सिक्सटी वन थाउजेंड रुपीज़ में देखने को मिल रहा है, तो आई थिंक ये वाला लैपटॉप जो है काफ़ी बढ़िया लैपटॉप है सिक्सटी वन थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से। बट इसमें आपको सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश देखने को मिल जाता है। तो you know अगर आप एक कॉम्पिटेटिव गेमिंग करना चाहते हो तो आप जो इसमें उतना अच्छे तरीके से नहीं कर पाओगे, बट कैजुअल गेमिंग के लिए, वीडियो एडिटिंग के लिए, थ्री डी रेंडरिंग के लिए ये वाला लैपटॉप जो है काफ़ी बढ़िया होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको Ryzen five forty six hundred H दिया गया है, साथ ही में इसमें ग्राफिक कार्ड में दिया गया जी टी एक्स का sixteen fifty, same graphic card मैंने आपको पहले दिखाया था, बट इसमें आपको एक वो मोर पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। एंड ये वाला लैपटॉप में एक्चुअली में आपको सिक्सटीन जी बी रैम देखने को मिल जाता है, which is a great deal. And five twelve G B का S S D, N V M S S D है, तो आपको इसमें भी हार्ड ड्राइव जो है बाद में लगाना पड़ेगा। But sixteen G B RAM and the Ryzen five forty six hundred H does make sense कि ये वाला जो लैपटॉप है वो वेल प्राइस्ड है। अगर आपको सिक्सटी वन थाउजेंड रुपीज़ में one of the best laptop चाहिए, सिक्सटीन जी बी रैम चाहिए, उसके ऊपर से एक अच्छा सा प्रोसेसर चाहिए आपके you know rendering वगैरह के लिए, या फिर Gaming Streaming के लिए, तो आप जो है ये वाला लैपटॉप को एकदम आग बंद करके उठा सकते हो, क्योंकि इसका जो प्राइसिंग है वो एकदम परफेक्ट है फिलहाल के टाइम में। इस डील को बिल्कुल भी मिस मत कर देना एंड ज़रूर इसको पिक कर लेना। इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट लैपटॉप की तरफ, जो कि आता है सेम ASUS TUF F15 actually इसका मॉडल है और इसमें आपको एक वन फोर्टी फोर का रिफ्रेश वाला डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। इसके ऊपर से आपको इसमें आई फाइव का टेन जनरेशन सी पी यू देखने को मिल जाता है, जो कि एक काफ़ी बढ़िया सी पी यू है when it comes to laptops. Core i five ten generation जो है काफ़ी बढ़िया सी पी यू है। इसमें भी आपको सेम सिक्सटीन फिफ्टी वाला ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाता है, बट इसमें आपको एक वन फोर्टी फोर रिफ्रेश वाला स्क्रीन देखने को मिल जाता है। ऊपर से आपको आई फाइव टेन जनरेशन देखने को मिल जाता है। बट अगर आपको इंटेल नहीं लेना है तो डेफिनेटली मैं बोलूँगा आसूस का टफ ए फिफ्टीन वाला ले लेना, जो कि मैंने आपको पहले दिखाया था। इस लैपटॉप में आपको सिर्फ दो ही एडवांटेज देखने को मिल जाता है। एक तो ये core i five ten generation वाला वेरिएंट है, जिसमें आपको फोर कोर एट से देखने को मिल जाता है, but still a powerful processor. But मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि आप जो है पहले वाला वेरिएंट लें। बट एक्चुअली में आप इसको तभी ले सकते हो जब आपको एक वन फोर्टी फोर रिफ्रेश वाला एक स्क्रीन चाहिए, वो भी लैपटॉप में, तभी आप इसको ले सकते हो। बाकी हर वे में आसूस टफ का ए फिफ्टीन जो है काफ़ी बढ़िया लैपटॉप है। नेक्स्ट चलते हैं हमारा एक और डील की तरफ, जो कि आता है हमारा आसूस टफ का एक और वेरिएंट ए फिफ्टीन वाला वेरिएंट। इसमें आपको वन फोर्टी फोर का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। इसमें आपको Ryzen seven forty eight hundred H देखने को मिल जाता है। इसमें आपका sixteen fifty T I graphic card देखने को मिल जाता है, all under you know seventy three thousand rupees. तो यहाँ पे ये जो लैपटॉप है वो आपसे थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा ले रहा है, बट इसमें आपको एक way more powerful C P U देखने को मिल रहा है। इसमें आपको एक way more powerful graphic card देखने को मिल रहा है sixteen fifty T I and Ryzen seven forty eight hundred H, जिसमें आपको आठ कोर सोलह थ्रेड देखने को मिल जाता है। तो अगर आप हैवी रेंडरिंग वाला टास्क करते हो या फिर आप you know portably यहाँ पे आप एक कॉलेज के लिए लैपटॉप ढूंढ रहे हो आपके ग्राफिक डिजाइनिंग या फिर दूसरे कुछ काम के लिए, तो आपके लिए ये वाला लैपटॉप बेस्ट होने वाला है। सिर्फ आपको तेरह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करके आपको ये वाला लैपटॉप बहुत ही बढ़िया स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है। इसमें जो रैम यूज़ किया गया है वो भी यहाँ पे थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ का है। तो डेफिनेटली जो है आप इस लैपटॉप को उठा सकते हो, मैं लाइक खरीद सकते हो। और अगर आप यहाँ पे एस बी आई का कार्ड यूज़ करोगे इसको परचेस करने के टाइम, तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट भी देखने को मिल जाएगा, which make this laptop around sixty nine thousand rupees. तो मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया डील है जिन लोगों को यहाँ पे हैवी मल्टीटास्किंग वाले काम करने हैं, हैवी रेंडरिंग वाले काम करने हैं और आपको you know gaming laptop भी चाहिए, तो ये वाला लैपटॉप जो है बहुत ही बढ़िया होने वाला है, क्योंकि इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो वो एक लैपटॉप के हिसाब से काफ़ी बढ़िया है और आपको सेल में अभी एकदम परफेक्ट प्राइस में ये वाला लैपटॉप अभी मिल रहा है। तो डेफिनेटली अगर आपको खरीदना है ये वाला लैपटॉप, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक देखने को मिल जाएगा, वहाँ से आके आप ये वाला लैपटॉप को डेफिनेटली ज़रूर एंड ज़रूर चेक कर लेना। लास्ट बट not least हमारे पास है एक और आसूस टफ एफ फिफ्टीन वाला लैपटॉप। इसमें आपको core i seven ten generation देखने को मिल जाता है। इसमें आपको वन फोर्टी फोर का रिफ्रेश देखने को मिल जाता है। इसमें आपको सिक्सटीन फिफ्टी टी आई देखने को मिल जाता है, all under eighty three thousand rupees. Like ये दस हज़ार दस हज़ार रुपये करके यहाँ पे पैसे बढ़ा रहा है आई फाइव से आई सेवन में। एंड बाकी इसका मेरे को स्पेसिफिकेशन काफ़ी बढ़िया लगा, इसलिए मैं आपको ये सजेस्ट कर रहा हूँ या फिर रिकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें आपको वन टी बी हार्ड ड्राइव भी देखने को मिल जाता है। इसमें आपको to fifty six G B का NVMe SSD भी देखने को मिल जाता है। इसमें आपको GTX का सिक्सटीन फिफ्टी टी देखने को मिल जाता है। इसमें आपको core i seven ten generation देखने को मिल जाता है। तो आई डोंट थिंक कि वाई नॉट, क्योंकि इसमें आपको हर वो फीचर्स आपको अच्छे तरीके से देखने को मिल जाता है, चाहे आप ग्राफिक कार्ड चाहे आप सीपीयू की बात कर रहे हो। सीपीयू में इसमें आपको छः कोर बारह थ्रेड देखने को मिल जाता है, बट इसका जो गीगाहर्ट्ज़ है वो यहाँ पे मैक्सिमम फाइव गीगाहर्ट्ज़ तक यहाँ पे बूस्ट हो सकता है। तो यहाँ पे आपको बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस मिलने वाला है इस लैपटॉप से। अगर आप गेमिंग करते हो, अगर आप स्ट्रीमिंग करते हो, दोनों ही आप ये वाला लैपटॉप से यहाँ पे बहुत ही आराम से कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको इंटेल का कोर आई सेवन टेन जनरेशन दिया गया है और इसमें आपको वन फोर्टी फोर का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। तो डेफिनेटली आप जो इसको गेमिंग के लिए, प्रोडक्टिविटी के लिए या फिर एडिटिंग के लिए या, या फिर थ्री डी मॉडलिंग के लिए, सारे के सारे काम के लिए यूज़ कर सकते हो। तो एंड ये आपको अभी सेल के टाइम में मिल रहा है ओनली एटी टू थाउजेंड रुपीज़ का। नॉर्मल डेज में इसका प्राइस रहता है around eighty nine thousand five hundred rupees. तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा बचत हो रहा है। तो अगर आप you know flagship type का, फ्लैगशिप नहीं बोलूँगा, एक अच्छे क्वालिटी का लैपटॉप ढूंढ रहे हो, अगर आपके पास एटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का बजट है, तो मैं बोलूँगा कि आप जो ये वाला लैपटॉप का एक बार चेकआउट कर सकते हो। अगेन सारे के सारे जितने सारे लैपटॉप्स मैंने आपको शोकेस कराए उनके सारे के सारे लिंक्स आपको नी-, नीचे डिस्क्रिप्शन देखने को मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हो। एंड इन दी एंड मैं आपको इस वीडियो के लिए एक ही चीज़ बताना चाहूँगा कि मैंने यहाँ पे लेनोवो का लैपटॉप या फिर एच पी का लैपटॉप को यहाँ पे इसलिए यहाँ पे प्रमोट नहीं किया या फिर इसलिए सजेस्ट नहीं किया क्योंकि यहाँ पे वो सारे जो लैपटॉप्स है वो आपको सेम स्पेसिफिकेशन के लिए आपको बहुत ज़्यादा चार्ज कर रहे हैं और वो अगर लाइक बहुत अच्छे प्राइस में देता तो मे बी मैं रेकमेंड कर भी देता, बट यहाँ पे आसूस का जो टफ सीरीज़ है या फिर आसूस का जो एफ एक्स सीरीज़ है वो आपको बेस्ट ऑफ द बेस्ट यहाँ पे value for the money provide कर रहे हैं एंड आपको बेस्ट ऑफ द बेस्ट जो you know specification है वो यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है, जिससे आपको गेमिंग में, वीडियो एडिटिंग में एंड जो भी काम आप लैपटॉप के साथ करना चाहते हो वो सारे काम में ये सारे जो लैपटॉप्स है वो यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से हेल्प करेगा। So that was pretty much it guys. Hopefully आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा, क्योंकि मैंने सारे के सारे जो लैपटॉप्स में आपको अच्छे से अच्छे डील्स देखने को मिल रहे हैं वो सारे लैपटॉप्स को यहाँ पे मैंने आपको सजेस्ट कर दिया है। अगर आप इनमें से कोई भी लैपटॉप को खरीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन दिया हुआ लिंक से डेफिनेटली आप जो ये सारे लैपटॉप्स को यहाँ पे खरीद सकते हो। एंड uh, अगर आपको ये वाला वीडियो एक्चुअली में पसंद आया तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम लोग इस तरीके का awesome awesome quality and informative content हमारे चैनल में ऑलवेज लेके आते रहते हैं। एंड मैं आपसे ऐसे ही एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलूंगा, तब तक के लिए यार बाय बाय।